Hello everyone, welcome to wifistudy, changing the way of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के नंबर 1 स्टडी चैनल wifistudy पे। सो गाइस, जैसा कि आप सभी को मालूम है, डेली सुबह छः बजे मंडे टू सैटरडे अपना एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है फोर्टी टू फिफ्टी मिनट का, जिसके अंदर हम लोग कई सारे इंपॉर्टेंट इश्यूज है जो कि कवर करते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आप इसे रेगुलर देखते होंगे। जैसा कि आपको मालूम है, आज है 16 april, तो आज के कई सारे इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर के कई सारे इश्यूज है जो कि हम लोग कवर करेंगे, है ना। और कोशिश करूंगा कि आपकी जो क्लासेस है उसका ड्यूरेशन 35 मिनट से 40 मिनट के आसपास रहे, ताकि आप कम टाइम के अंदर ज़्यादा कंटेंट कवर कर सकें और अच्छे से कर सकें, है ना। तो ये सारे आपके एग्जाम हैं, इनमें से किसी भी एग्जाम की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो तो आपको बहुत बेनिफिट होगा। सबसे पहले हम लोग प्रीवियस डे के क्वेश्चन कवर करेंगे, उसके बाद में कोट ऑफ द डे देखेंगे, ठीक है, और उसके बाद में सारे न्यूज़पेपर, उसके बाद में आज के दिन इतिहास में क्या हुआ, एक फन फैक्ट, पांच वोकैबुलरी द हिंदू में से, और लास्ट में कुछ क्वेश्चन है जो कि मैं आपको अवेलेबल करवाऊंगा। कल के क्वेश्चन देख लेते हैं। कल मैंने आपसे election of the president of India के बारे में पूछा था। ये सवाल यूपीएससी में आ चुका है पहले प्रीलिम्स में। जो वैल्यू होती है हर एक एमएलए की वो अलग-अलग होती है हर स्टेट से, बिल्कुल सही बात है ना, हमने कल पढ़ाई था, तो ये आपका सही आंसर होगा। जो वैल्यू एमपी के लोकसभा की होती है वो ज़्यादा होती है एमपी के राज्यसभा से, ऐसा कुछ भी नहीं है, तो ये सेकंड वाले का बिल्कुल नहीं है, तो ये आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है कोल सेक्टर के बारे में हमने पूछा था, तो कोल सेक्टर को नेशनलाइज किया गया इंदिरा गांधी के टाइम पे, है ना। कोल जो है लॉटरी के बेसिस पे एलोकेट होते हैं, बिल्कुल गलत बात है। क्या हम लोग कोल के अंदर सेल्फ सफिशिएंट है कोल के प्रोटेक्शन में? बिल्कुल भी नहीं है। तो आपका सेकंड और थर्ड गलत हो गया, यानी कि आपका ए यहाँ पे सही आंसर है। तो ये क्वेश्चन भी आपके यूपीएससी में पहले आ चुका है। नेक्स्ट था कलर ब्लाइंडनेस को लेकर, जो कि इस तरीके से जो है वो बनाया जाता है कि अगर if a female, normal female want to have a children with a colour blind male, what is the possibility of having a son who is colour blind. तो आप इसको मैट्रिक्स बना के सॉल्व कर सकते हैं, बायोलॉजी में आपने पढ़ा होगा, थोड़ा सा लंबा चलेगा इसलिए मैं इसको ज़्यादा डिटेल में नहीं बता रहा, बायोलॉजी के लेक्चर में देख लेना, है ना। चलिए आगे बात करते हैं। और अगर आप इंडिया में किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप अनअकैडमी पे कर सकते हैं। आपको रेफरल कोड लगाना पड़ेगा Banaras Hindu university B H U ten या फिर भुवनेश टेन, जिससे आपको लेटेस्ट ऑफर्स और टेन परसेंट ऑफ मिल जाएगा। अभी यूपीएससी के अंदर ईस्टर ऑफर चल रहा है, जहाँ पे आप बारह महीने के साथ तीन महीने का फ्री मिल रहा है आपको, चौबीस महीने के साथ सिक्स मंथ का सब्सक्रिप्शन फ्री मिल रहा है। तो आप रेफरल कोड बी एच यू टेन लगा के बेनिफिट उठा सकते हैं। ssc में भी सेम चल रहा है, कल रात तक था, आज एक बार चेक कर लेना। आपको कुछ नहीं करना, ऐप डाउनलोड करनी है, मोबाइल नंबर डालना है, यहाँ पे गोल सेलेक्ट करना है जो भी आपका एग्जाम का गोल है। उसके बाद में प्लस पे जाइए, उसके बाद में गेट सब्सक्रिप्शन पे, फिर बारह या चौबीस मंथ पे, और यहाँ पे बी एच यू टेन है जो कि आपको लगाना है, ठीक है। और आप चाहें तो एक बच्चे के एजुकेशन में स्पॉन्सर कर सकते हैं, बिकॉज बहुत सारे बच्चे हैं जो कि स्कूल नहीं जा पाते किसी भी कारणवश फाइनेंशियली इशू की वजह से, तो अगर आप जॉब करते हैं तो smile for all society dot O R G की वेबसाइट पर जाके एक हैप्पीनेस सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं पाँच सौ रुपये पर मंथ में, और आपको रिपोर्ट कार्ड, बच्चे की प्रोग्रेस रिपोर्ट, रिसीट सब कुछ आपको अवेलेबल हो जाएगी। आज का quote of the day है, some days we laughed until we cried, other days we cried until we laughed, either way every day was perfect. तो एक बहुत अच्छी बात बोली गई है कि कई बार हम लोग हंसते हंसते रोने लग जाते हैं, कई बार बहुत टाइम तक रोना चलता रहता है, उसके बाद जो है वो हंसते हैं हम लोग। तो कोई सा भी आइदर वे हो, हर दिन कुछ ना कुछ अलग होता है, लेकिन हर डे जो है वो परफेक्ट होता है। आपको कुछ ना कुछ सिखा के जाता है, आपको कुछ नए एक्सपीरियंसेस दे के जाता है जो कि आपको लाइफ में आगे आते हैं, आगे काम आते हैं। ठीक है, तो इतना लोड मत लिया करो, कभी अच्छे दिन आएंगे, कभी बुरे दिन आएंगे, ये सब चलता रहेगा। It is a part and the parcel of the life. Okay, चलो आगे बात करते हैं द हिंदू के फ्रंट पेज पे। सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पे कर्नाटका के जो पंचायती राज मिनिस्टर थे, जिनकी वजह से कॉन्ट्रैक्टर ने सुसाइड किया और मैसेजेस के अंदर बताया। तो फाइनली जो है वो ये मिनिस्टर साहब तो बिल्कुल भी रिज़ाइन करने को तैयार नहीं थे, लेकिन इनकी गवर्नमेंट ने फाइनली इनको रिज़ाइन दिला दिया। तो कर्नाटक के जो मिनिस्टर है वो क्विट कर चुके हैं, अपना रिज़ाइन जो है वो कल दे चुके हैं। काफ़ी बड़े प्रोटेस्ट भी जो है वो होने लग गए थे। यहाँ पे एनसीपी, कांग्रेस और सेना तीनों मिलकर जो है वो पोल के अलायंस है, आप सभी को मालूम ही है। महागठबंधन, इन सब ने भी एमवीए नाम से जो है वो गवर्नमेंट बनाई थी, वो यहाँ पे बताया गया है। ये वाली न्यूज़ इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक साइंस एंड टेक में एक ब्रेक थ्रू मेडिसिन में देखने को मिला है, इसके बारे में बात करेंगे। श्रीलंका ने बोला है कि आईएमएफ के असिस्टेंस के साथ में हम लोग देश के इकोनॉमिक क्राइसिस को दूर करेंगे और पुअर को इग्नोर नहीं करेंगे। हिमाचल प्रदेश के अंदर भी एंड ऑफ दिस ईयर के अंदर इलेक्शन आने वाले हैं और यहाँ पे जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है उन्होंने भी काफ़ी सारे फ्रीबीज है जो कि अनाउंस करे हैं, जैसे कि आम आदमी पार्टी आपको मालूम ही है कि काफ़ी आपको बिजली, पानी, स्कूल इनके ऊपर काम करने के लिए फेमस है। तो इस बार इन्होंने भी जो है वो बिजली फ्री करने के लिए, पानी फ्री करने के लिए, है ना, बस महिलाओं में बसों के किराए को पचास परसेंट करने के लिए वो सब अनाउंसमेंट है जो कि यहाँ पे करें, अच्छी बात है। आगे बात करते हैं यहाँ पे गुजरात को लेकर है, कई सारे लोग जो है वो अभी कच्छ के अंदर राइट्स के अंदर इंक्लूडेड थे, उनकी प्रॉपर्टी सीज कर ली गई गुजरात गवर्नमेंट के द्वारा, ये यहाँ पे बताया गया है, है ना। तो ये आपका पूरा फ्रंट पेज है, कुछ खास नहीं है सैटरडे को, बस ये वाली न्यूज़ है जो कि राइट हैंड साइड के कॉर्नर पे है, इंपॉर्टेंट है, जिसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। आप सभी को मालूम है कि अभी जो हमारी कोविड वैक्सीन होती है, चाहे कोई सी भी ब्रांड की हो, कोई सी भी कंपनी की हो, डजेंट मैटर, लेकिन उसको कोल्ड स्टोरेज करना पड़ता है, है ना। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है, आपको टेम्परेचर कंट्रोल रखना पड़ता है उसका। लेकिन अभी जो है हमने क्या किया है, सार्स कोविड टू के अंदर जो है एक वैक्सीन डेवलप करी है जिसको आप, आपको रेफ्रिजरेटर में या कोल्ड चेन स्टोरेज में रीस्टोर करने की ज़रूरत नहीं है, समझ गए। अभी इसके जो ट्रायल किया गया था वो माउस के ऊपर ट्रायल किया गया था और काफ़ी सिग्निफिकेंट रिजल्ट है जो कि देखने को मिले हैं। तो ये जो पूरी स्टडी है, एक अपना जर्नल है वायरस इस नाम से, उसके अंदर जो है ये देखने को मिला है। ये एक वार्म वैक्सीन है जो कि बेंगलुरु बेस्ड माइवैक्स प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा बनाई गई है। नाम है M Y N V A X, ये कंपनी का नाम है, बेंगलुरु बेस्ड है।
तो ये यूनिक वैक्सीन है जो कि इन्होंने बनाई है। इनफैक्ट आप इसको 37 डिग्री सेल्सियस तक भी अगर स्टोर करोगे ना, चार वीक तक स्टोर करोगे तभी भी कोई समस्या नहीं आएगी, समझ गए। इनफैक्ट आप 100 डिग्री सेल्सियस में भी आप इसको स्टोर करो अगर नाइन्टी मिनट तक, तब भी कोई दिक्कत नहीं है। ओके, तो बाकी सारी वैक्सीन को स्टोरेज की ज़रूरत पड़ती है, रूम टेम्परेचर पे वो काम नहीं कर पाते हैं, है ना। कुछ एक आधे घंटे वो मेंटेन हो जाए तो हो जाए, उसके बाद में फिर प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है ना उसकी रिजल्ट के अंदर, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है। तो ये एक बहुत ही अच्छी बात है। प्रोस्पेक्टिव वैक्सीन अगेंस्ट यहाँ पे आप देख सकते हैं इंडिया में डेवलप करी गई है और इसका नाम मैंने आपको बता ही दिया है। रूम टेम्परेचर पे स्टोर कर सकते हो चार वीक के लिए। ओके, तो ये काफ़ी बड़ी बात है क्योंकि आने वाले दिनों के अंदर देखो वायरस के साथ में लोगों को रहना सीखना पड़ेगा, क्योंकि हंड्रेड परसेंट तो जाना पॉसिबल नहीं है। तो इन्होंने जो है अभी रिसेंटली आई आई एस सी जो है अपना इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस जो है उनके साथ में मिलकर जो है कोलैबोरेशन के साथ में ये काम किया। ये एक तरीके से स्टार्टअप ही कंपनी है, स्टार्टअप ही है। ओके, दो हज़ार सत्रह में इसकी जो है वो फ्लू वैक्सीन बनाना इस कंपनी ने स्टार्ट किया था, समझ गए। चलिए, और अगर आज के टाइम पे बात करें तो नियर बाय दुनिया की 4.4 बिलियन पॉपुलेशन है जो कि वैक्सीनेटेड है, out of near by 8 billion. तो अगर आप आज भी देखोगे तो बावन परसेंट के आसपास ही पॉपुलेशन के पास में वैक्सीन पहुंची है, तो रिक्वायरमेंट अभी भी बहुत ज़्यादा है। ठीक है, चलिए ठीक है, आगे बात करते हैं, पेज नंबर नौ की तरफ चलते हैं। यहाँ पर बात करेंगे ईधर पोर्टल के बारे में, है ना, ये इंपॉर्टेंट है इसके बारे में। साथ में एस चार सौ ट्रेनिंग इक्विपमेंट इंडिया के अंदर आए हैं मिसाइल सिस्टम के, इसके बारे में बात करेंगे, इजिप्ट के बारे में बात करेंगे, है ना, ये सब यहाँ पे देख सकते हो आप। चलिए, तो सबसे पहले बात करेंगे एक ऑनलाइन पोर्टल के बारे में। देखो क्या होता है कि आपको मालूम है बहुत सारे रोड एक्सीडेंट होते हैं हमारे यहाँ पे, लाखों रोड एक्सीडेंट होते हैं। उसके बाद में इंश्योरेंस कंपनी के अंदर आप लोग क्लेम भी करते हैं इंश्योरेंस के लिए, है ना, और ठीक है, उसके बाद में एक लॉन्ग प्रोसेस है जो कि चलता है। पुलिस के पास अलग डेटाबेस है, इंश्योरेंस कंपनी के पास अलग डेटाबेस है, आपके पास अलग है, लॉयर के पास अलग है, सब जगह से कलेक्शन करना पड़ता है, काफ़ी सारे कॉम्प्लिकेशंस देखने पड़ते हैं। अब क्या हो गया कि एक वेब पोर्टल गवर्नमेंट के द्वारा डिज़ाइन किया गया है with consultation with the insurance companies, जहाँ पे इंस्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको रोड एक्सीडेंट की जो है कुछ क्लिक के ऊपर ही अवेलेबल हो जाएगी, समझ गए। इससे आपके एक्सीडेंट में कंपनसेशन क्लेम करने में काफ़ी मदद मिलेगी, जो विक्टिम के फैमिलीज है उनको रिलीफ मिलेगा। तो मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट और हाईवे जो कि गडकरी जी के पास में है, उन्होंने एक पोर्टल डेवलप करवाया है ई धर नाम से। फुल फॉर्म क्या है? ई डिटेल्ड एक्सीडेंट रिपोर्ट, है ना। आप इसको डिजिटाइज्ड डिटेल्ड एक्सीडेंट रिपोर्ट भी कह सकते हैं, डी ए आर नाम से। ओके, तो इजी एक्सेस के लिए पूरा डाटा है जो कि इसके ऊपर अपलोड किया जाएगा। इसको इंटीग्रेट किया जाएगा। पहले भी एक ऐसा पोर्टल हुआ करता था जिसको हम लोग आई आर ए डी कहते थे, इंटीग्रेटेड रोड एक्सीडेंट डेटाबेस था।
है ना, जहाँ पे 90% डाटा सेट जो है वो डायरेक्टली ई धर पोर्टल के ऊपर अपलोड किया जाएगा। यहाँ पे पुलिस, रोड अथॉरिटी, हॉस्पिटल, है ना, उन सबको मिनिमम इन्फॉर्मेशन है जो कि सबको डालनी पड़ेगी और उसके बाद में सारे इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। ये प्रॉब्लम सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी थी। सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी एक केस हुआ था कि ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है और ना स्पीड अप नहीं हो पा रहे हैं एक्सीडेंटल क्लेम। तो सुप्रीम कोर्ट ने भी बोली थी ये बात कि मंत्रालय को क्या करना चाहिए, इस, इस प्रोसेस को फास्ट बनाना चाहिए। उसी के बाद है जो कि ये चीज़ यहाँ पे देखने को मिली। समझ गए? मल्टीपल चेक होगा, फेक क्लेम जो है वो कोई नहीं कर पाएगा। व्हीकल के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन, कहाँ पे एक्सीडेंट हुआ, उसकी एफआईआर, वाहन पोर्टल भी एक, वहाँ से भी डाटा इंटीग्रेट किया जाएगा। ड्राइविंग लाइसेंस की detail, registration of the vehicle, है ना, कहाँ पर हुआ, किस लोकेशन पे हुआ, रोड का साइड का मैप, इंजरी कितनी हुई है, आई विटनेस कौन था, एज क्या थी व्हीकल की, डैमेज कितना हुआ है, है ना, ये सारी इन्फॉर्मेशन है जो कि इसके ऊपर होगी। समझ गए मेरी बात? इसके अलावा यहाँ पे हॉटस्पॉट ये भी पता कर सकते हैं कि ज़्यादा एक्सीडेंट किस जगह पे होते हैं, उसको आइडेंटिफाई करके आप सही भी कर सकते हो बाद में, जिसको हम लोग हॉटस्पॉट कहते हैं। समझ गए मेरी बात? चलिए आगे बात करते हैं एस चार सौ के बारे में। आप सभी को मालूम ही है एस चार सौ दोस्तों, जो जो ये जो Trump surface to air missile system है जो कि हमने रशिया से लिया है। आपको मालूम ही है काम कैसे करता है। ये देख सकते हो इसके पास में एक रडार होता है। ये क्या करता है, एक प्लेन मिसाइल को पहले रोके, लोकेट करेगा, ये इन्फॉर्मेशन कमांड पोस्ट को देगा। उसके बाद में यहाँ पे एक और रडार जो है इसकी स्पीड को और इसके डायरेक्शन को कैलकुलेट करेगा और फिर ऑल ऑफ ए सडन यहाँ से मिसाइल निकलेगी और इसको हवा में ही उड़ा देगी। समझ गए? इस तरीके से बैक टू बैक जो है वो है ना 16 पर रेजिमेंट 4 लॉन्च ट्यूब है जो कि एक के अंदर देखने को मिलती है और आप इसको डिफेंस कर सकते हो। आपने कुछ टाइम पहले देखा ही था इसराइल और पैलेस्टीन के टाइम पे, है ना, बहुत ही लाइव जो है इसका नज़ारा है जो इसराइल के द्वारा दिखाया गया था, उसका जो सिस्टम था। समझ गए? तो ये जो हमारा डील था रशिया के साथ में जो कि हम लोग ले रहे थे, है ना, एस चार सौ डिफेंस सिस्टम, तो ये काफ़ी डिले हो गया because of the Ukraine war. हालांकि अभी ट्रेनिंग और इक्विपमेंट और स्टिमुलेटर जो है वो इंडिया के अंदर आए हैं, इनकी कैसे इनको काम में लेना है उसकी ट्रेनिंग जो है वो भी अवेलेबल करवाई जाएगी। हमने काफ़ी बड़ी डील थी यार ये हमारी, four five point four three billion dollar की डील थी, 2018 में हमने करी थी। पहला इसका जो यूनिट है वो पंजाब में डिप्लॉय किया गया, है ना। काटसा का भी प्रॉब्लम था कि क्या यूएसए हमारे ऊपर सैंक्शन लगा सकता है क्या, लेकिन उसका कुछ नहीं हो पाया। Countering American adversaries through sanction act, तो अमेरिका जो है अपने दुश्मनों के साथ में अगर कोई डील करता है तो उसके ऊपर काटसा एक्ट लगा के उसके ऊपर सैंक्शन लगा देता है, लेकिन इंडिया को उसने रिलीफ है जो कि दी थी। हम और मॉस्को ये भी कोशिश कर रहे हैं कि जो पेमेंट है वो रूपी रूबल के अंदर किया जाए ताकि डॉलर को बाईपास कर सकें।
ये रुपी रूबल का जो एक्सचेंज है इस डील के अंदर तो कर रहे हैं, लेकिन आने वाले ट्रेड डील के अंदर भी हम लोग कर सकते हैं। अमेरिका ने ये भी बोला है कि आप लोग है ना हमारे जो लगाए हुए सैंक्शन को रशिया के ऊपर रुपए और रुपए रूबल के ट्रेड से जो है वो रिप्लेस करने की कोशिश मत करना, ऐसे काफ़ी सारी बातचीत हुई है, है ना। चाइना के पास में भी वैसे एस चार सौ Trump long range air defence system है, ठीक है, जो कि अभी हम लोग लगा रहे हैं इंडियन एयर, तो ओके, तो दोनों देशों के पास में है, लेकिन हमारे लिए होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी था। आप देख सकते हैं टारगेट जो है लोकेट टारगेट 600 किलोमीटर पे ही कर लेता है, 400 किलोमीटर पहले डिस्ट्रॉय कर सकता है, 30 किलोमीटर ऊपर तक के डिस्ट्रॉय कर सकता है, मल्टीपल टारगेट के ऊपर साइमल्टेनियसली काम कर सकता है। हमारे पास में टू फ्रंट वॉर की प्रॉब्लम होती है हमारे, एक तरफ पाकिस्तान एक तरफ चाइना, तो हम दोनों साइड ही है जो कि इसको लगाकर अपने आप को सेव करने की कोशिश करेंगे, समझ गए। चलिए आगे बात करते हैं जो कि है वीट के इंपोर्ट को लेकर। आपको मालूम ही है रशिया और यूक्रेन दोनों ही जो है वीट को एक्सपोर्ट किया करते थे, गेहूं को। रशिया तो पूरी दुनिया का लार्जेस्ट वीट एक्सपोर्टिंग कंट्री है, है ना। तो अभी क्या हो चुका है, रशिया यूक्रेन वॉर की वजह से दोनों देशों ने वीट के एक्सपोर्ट को कम कर दिया, क्योंकि उनके खुद के देश के लोग के अंदर ज़रूरत ज़्यादा बढ़ गई है। उसका सबसे ज़्यादा फायदा किसको मिला? हमें मिला। और हम लोग क्या कर रहे हैं, इसको स्केल करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इजिप्ट जो वन ऑफ द इजिप्ट क्या करता है, दुनिया के one of the largest biggest importer के अंदर है, वो यूक्रेन और रशिया से इंपोर्ट करवाया करता था, वहां पे मिल ले रहे हैं। तो अब इसने इंडिया की तरफ रुख किया है और हमारे जो कॉमर्स और इंडस्ट्री मिनिस्टर है पीयूष गोयल, उन्होंने बोला है कि अब हम लोग इजिप्ट को भी जो है वो एक्सपोर्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो इजिप्ट है उसके पास में वीट की वीट जो है वो खुद बहुत ही कम प्रोड्यूस करता है, वो इंपोर्ट करवाता है। तो हम लोग जो हमारे महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, पंजाब, यहाँ पे पोर्ट फैसिलिटीज़ भी है, है ना। मध्य प्रदेश में तो खैर नहीं है, पंजाब में भी नहीं है, महाराष्ट्र में है, लेकिन हाँ हम वहाँ से हमारे पोर्ट तक भेज सकते हैं और पोर्ट से फिर हम लोग एक्सपोर्ट कर सकते हैं। बेस्ट क्वालिटी जो वीट की है वो हम लोग अवेलेबल करवा सकते हैं। देखो हमारे यहाँ पे एक अच्छा एडवांटेज ये है कि हमारे यहाँ पे क्वालिटी भी अच्छी है वीट की, जो कि हम लोग एक्सपोर्ट करते हैं। आपने देखा होगा कुछ टाइम पहले अफगानिस्तान के अंदर पाकिस्तान ने भी वीट भेजा था, लेकिन वो बहुत ही ख़राब क्वालिटी का था, हमारा गया था बहुत अच्छी क्वालिटी का था, तो ये भी एक बहुत बड़ा फ़र्क था, समझ गए। तो अभी हम लोग दुनिया के टॉप टेन कंट्रीज में आ चुके हैं वीट के एक्सपोर्ट के अंदर। पहले नहीं थे, मतलब पहले तो हम लोग दूर दूर से नहीं थे, क्योंकि हम लोग तो खुद ही हमारे यहाँ पे रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा होती है। 1960 से पहले तो हमारे यहाँ पे हम खुद भी इंपोर्ट करवाया करते थे, जब तक ग्रीन रेवोल्यूशन नहीं आया था। स्वामीनाथन आप सभी को मालूम ही है, है ना, समझ गए। तो उसके बाद में हमने धीरे धीरे प्रोडक्शन जो है वो बढ़ाया। इजिप्ट जो है वो 6.1 मिलियन टन वीट है जो कि 2021 में इसने इंपोर्ट करवाई, और उस टाइम पे इंडिया से इन्होंने एक्सपोर्ट नहीं करवाई थी, है ना। 80% वीट जो होता है इजिप्ट इंपोर्ट करवाता है, जो कि नियर बाय दो बिलियन डॉलर का होता है रशिया और यूक्रेन से, है ना। और ठीक है, धीरे धीरे वीट की रिक्वायरमेंट जो है वो धीरे धीरे बांग्लादेश, यूएई, कतर, श्रीलंका यहाँ पर भी देखने को मिल रही है। तो हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट है जो कि हम लोग कर सकें, है ना। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो रशिया देखिए दुनिया में सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट, फिर यूएसए, कनाडा, फ्रांस, ये देखिए यूक्रेन भी है। तो ये दोनों कंट्रीज जो है आज के टाइम पे गुत्थम गुत्था हो रहे हैं, तो उसका फ़ायदा डायरेक्टली हमें मिल रहा है। ऑलराइट, अभी हमने एक्सपोर्ट करना चालू किया, लेकिन बहुत ही कम नंबर है हमारा, है ना, बहुत ही कम है नंबर में। फाइनेंशियल एक्सप्रेस के बारे में बात करें तो यहाँ पे रैपिडो ने 180 मिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट है जो कि स्विगी से, टीवीएस से रेज किया। टाटा एग्जीक्यूटिव्स जो है उनको टॉप पोजीशन एयर इंडिया के अंदर मिली है, क्योंकि एयर इंडिया को चलाना बहुत ही ज़रूरी है। खरीद तो ली है लेकिन अब इसको चलाना बहुत ज़रूरी है। तो अभी टाटा जो है वो अपने टॉप एग्जीक्यूटिव के ऊपर टॉप एग्जीक्यूटिव को एयर इंडिया के ऊपर लगा रहा है ताकि जो है वो काम किया जा सके, ठीक है ना। ऑलराइट, आगे बात करते हैं जो कि हम लोग बात करेंगे स्मार्ट सिटीज समिट को लेकर। देखो सूरत जो है वो 3 दिन का नेशनल कॉन्फ्रेंस होने वाला है, स्मार्ट सिटीज स्मार्ट अर्बनाइजेशन, जो कि मिनिस्टर ऑफ हाउसिंग और अर्बन अफेयर्स को ऑर्गेनाइज करवाने वाली है, ठीक है। तो ये सूरत के अंदर होगा, इतनी सी बात आपको ध्यान रखनी है। 2022 के अंदर मेजरली जो कॉन्फ्रेंस सबमिट हुए हैं वो सारे के सारे ई फॉर्मेट में हुए हैं। एक जो हुआ है ऑफलाइन वो हुआ था ई गवर्नेंस को लेकर, जो कि हैदराबाद के अंदर हुआ था, ठीक है। बस ये बात आपको ध्यान रखनी है। बाकी सारे अभी वर्चुअली चल रहे हैं, मतलब वर्चुअली सबने अडॉप्ट कर लिया है, ठीक है। एक बार वीडियो को शेयर कर देना गाइज, व्हाट्सएप पे, टेलीग्राम पे, सभी जगह पे। फरहान बोल रहे हैं सर मुझे लॉ की प्रिपरेशन करनी है। देखो अगर आप इंडिया में किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, कोई फर्क नहीं पड़ता किसी आप जीके के कंपटीशन की प्रिपरेशन कर रहे हो, या फिर आप अपने कॉलेज के एंट्रेंस के लिए कर रहे हो, या फिर आप अपने किसी गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन के लिए, या फिर आप अपने इंटरव्यू के लिए, इस सेशन को आप रेगुलर देखो। आप 3 से 6 महीने रेगुलर देखो, आपको खुद को पता लगेगा कि आप हमेशा टॉप फ्रंट के अंदर रहोगे इन सारी चीज़ों के अंदर, समझ गए। कभी भी आपको किसी भी तरीके से कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी किसी भी एग्जाम में, है ना। चलो आगे बात करते हैं। पुणे का अंदर एक जीआई टैग्ड फिग्स है, उसको भी जर्मनी एक्सपोर्ट है जो कि करना चालू कर दिया है। तो आप ये देख सकते हैं, ये एक फ्रूट है फ्रेश फिग्स, जो कि पुरंदर तालुका है महाराष्ट्र के अंदर, पुणे डिस्ट्रिक्ट के अंदर। तो वहाँ पे इसको उगाया जाता था। तो अभी तो वहीं पे डोमेस्टिकली इसको काम में लिया जाता था, लेकिन अभी हम लोग क्या कर रहे हैं, इसको एक्सपोर्ट करना हमने स्टार्ट कर दिया है। कहाँ पे? जर्मनी के अंदर। तो यहाँ की जो Purandar highlands farmer producer company है, जिसको बोलते हैं PHFPC, उसने सक्सेसफुली जो है कंसाइनमेंट है जो कि जर्मनी से लिया है, समझ गए। तो Maharashtra state agriculture marketing board जो है उसने मार्केटिंग करी इसकी, और इनको एक कॉन्ट्रैक्ट है जो कि यहाँ पे मिल गया है। तो अगर आप बात करें तो जीआई टैग जितने भी होते हैं ना, इनको एक्सपोर्ट किया जा सकता है। ज़रूरी है कि एक राइट जगह पता करना कहाँ पर रिक्वायरमेंट हो सकती है और हम उसको कितने रुपए में कर सकते प्रॉफिट कमा सकते हैं, है ना। तो ये जो ये जो फिग है इसकी फार्मिंग मोस्टली आपको महाराष्ट्र, गुजरात, उत्तर प्रदेश इन जगह पे देखने को मिलेगी। अराउंड हम लोग पाँच छः हज़ार हेक्टेयर के अंदर करते हैं, तेरह हज़ार टन का इस फ्रूट का प्रोडक्शन है जो कि हम लोग करते हैं। महाराष्ट्र के अंदर मैक्सिमम होता है, उसके बाद में बाकी जगह के ऊपर होता है, है ना। महाराष्ट्र में भी जो नाइन्टी परसेंट प्रोडक्शन होता है इसका वो पुणे वाले के अंदर, पुणे एरिया में ही होता है, समझ गए। चलिए, तो अगर आप मैं जीआई टैग के बारे में बात करूँ तो जीआई टैग होते क्या हैं? ये आपके प्राइमरली एग्रीकल्चर, कोई नेचुरल या मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट हो, हैंडीक्राफ्ट या कोई इंडस्ट्रियल गुड, जो कि एक डेफिनेट ज्योग्राफिकल टेरिटरी के अंदर ही मिले। अब आप बोलोगे दार्जिलिंग की टी मैं जयपुर में उगा देता हूँ और बेच देता हूँ, तो ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं कर सकते आप। उसको दार्जिलिंग टी नाम नहीं दे सकते, आप उसको जयपुर टी नाम देना पड़ेगा। दार्जिलिंग टी दार्जिलिंग के अंदर ही उगेगी और वहीं पर ही, वहीं के उसी के नाम से बेची जाएगी। क्यों? क्योंकि उसकी ज्योग्राफिकल आइडेंटिटी स्पेशल है। वहाँ पे नाइट्रोजन ज़्यादा होता है सॉइल के अंदर, तो आपके सॉइल का प्रोडक्शन जो है टी का वो बहुत ही बेहतरीन होता है, इसीलिए उसको जीआई टैग मिला हुआ है। सब जगह का अपना अपना ज्योग्राफिकल टेरिटरी के अंदर डेफिनेट कुछ ना कुछ एडवांटेज होता है, उस एडवांटेज के नाम पर ही जीआई टैग मिलता है, समझ गए। उससे आपको क्वालिटी का भी इंश्योरेंस मिलता है और आप एक ओरिजिनल चीज़ जो है वो किसी को मिल सकती है। जीआई प्रोटेक्शन जो है वो गारंटी गारंटी देता है कि इस तरीके का कोई दूसरा प्रोडक्ट है जो कि मार्केट में नहीं आएगा सेम नाम से, तो ऑथेंटिसिटी जो है ना जीआई टैग वो आपको अवेलेबल करवाता है, ओके। और कोई भी एसोसिएशन, पर्सन, प्रोड्यूसर, ऑर्गेनाइजेशन जो है वो जीआई टैग ले सकती है। और जो चेन्नई के अंदर इसका ऑफिस है वहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ता है। और ये कितने टाइम तक के लिए वैलिडेट होता है? दस साल तक के लिए वैलिड होता है। दस साल के बाद में आपको उसको रिन्यू करवाना पड़ता है, समझ गए। Geographical indication of goods act 1999 के तहत ये करवाया जाता है। हमारे यहाँ पे सबसे पहले 2004-2005 के अंदर दार्जिलिंग टी को ही जीआई टैग है जो कि मिला था। उसके बाद तो फिर आ, बहुत सारी जगह पे बहुत सारे आज के टाइम पे तो मतलब 700 प्लस है जीआई टैग, ये देख सकते हो। बहुत जयपुर राजस्थान के ब्लू पोट्री है, चंदेरी फैब्रिक है मध्य प्रदेश का, कच्छ एम्ब्रॉयडरी गुजरात का, शोलापुर चादर है महाराष्ट्र की, मैसूर सिल्क है, है ना, कांचीपुरम सिल्क है तमिलनाडु में, सेलम फैब्रिक हो गया, बस्तर ढोकरा छत्तीसगढ़, ओके, ऐसे मधुबनी पेंटिंग्स है बिहार के अंदर, शॉल है आपकी कुल्लू शॉल हिमाचल के अंदर, जम्मू कश्मीर के अंदर है, है ना आपकी शॉल। तो ये सब चीज़ें जो है इनको जीआई टैग मिला हुआ है। आगे बात करते हैं security deal between the China and the Solomon Island. देखिए एक छोटा सा आइलैंड है आपके पैसिफिक ओशन के अंदर, ऑस्ट्रेलिया के ऊपर और अमेरिका के लेफ्ट हैंड साइड पे, समझ गए, छोटा सा आइलैंड है। रिसेंटली कुछ डॉक्यूमेंट लीक हो गए साउथ पैसिफिक इस कंट्री के सोलोमन आइलैंड के, जिसके अंदर ये बताया गया कि इन्होंने चुपके चुपके चाइना के साथ में डील कर ली है सिक्योरिटी कॉपरेशन को लेकर।
चाइना की इस तरीके की पहली डील है, इससे पहले इसने इस तरीके की कोई डील जो है वो किसी के साथ में साइन नहीं करी और ये डॉक्यूमेंट भी लीक हुए हैं एक्चुअली के अंदर। सोलोमन आइलैंड जो है ये एथनिकली, एथनिकली अगर बात करूँ तो एक मेलानेशियस जो ग्रुप है आइलैंड्स का, पैसिफिक का, उसका पार्ट है, जिसमें आपका पापुआ न्यू, पापुआ न्यू गिनी और वनातु नाम के छोटे छोटे आइलैंड्स भी है। पहले इसको ब्रिटिशर्स कंट्रोल किया करते थे, बाद में जर्मनी के पास चले गए आइलैंड्स, उसके बाद में आ, आपके जापान के पास चले गए, फिर वापस से यूके के पास में आ गए जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जापान को हरा दिया था। फाइनली ऐसे घूमते घूमते ये आइलैंड जो है 1978 के अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की बन गए ब्रिटिश क्राउन के अंडर में, पार्लियामेंट्री सिस्टम यहाँ पे इंप्लीमेंट किया गया। ये देख सकते हो आप, ये ऑस्ट्रेलिया है, ये न्यू गिनिया है और ये आपके सोलोमन आइलैंड्स हैं। दिख रहे हैं आपको, किरीबाती, फिजी के ऊपर की तरफ, इसके कैलेडोनिया भी है नीचे की तरफ जो फ्रांस का पार्ट है, है ना, ये इनके। तो इन छोटा सा कंट्री है, कोई ज़्यादा बड़ा कंट्री नहीं है, मतलब बहुत ही छोटे छोटे से आइलैंड्स हैं। तो इन्होंने क्या कर लिया, ये डील फाइनल कर ली कि आइलैंड के ऊपर कोई भी अनरेस्ट होगा तो चाइनीज़ क्या कर सकते हैं, अपनी पुलिस को भेज सकते हैं, आर्म्ड पुलिस भेज सकते हैं, मिलिट्री पर्सनल भेज सकते हैं और कोई लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी को भी भेज सकते हैं गवर्नमेंट की रिक्वेस्ट के ऊपर। कुल मिला के जो भी सेफ्टी का जिम्मेदारी है अभी वो चाइना के हाथ में चली गई है, है ना। यहाँ तक कि चाइना अपनी नेवल वेसल को भी काम में ले सकता है लॉजिस्टिक सपोर्ट के लिए कल को ज़रूरत पड़े तो। ओके, अब प्रॉब्लम क्या है यहाँ पे, जो ताइवान है, ताइवान खुद बोलता है कि मैं इंडिपेंडेंट कंट्री हूँ, लेकिन सारे देशों ने उसको एक as a part of the China accept कर रखा है। और चाइना ने ये भी बोल रखा है कि अगर कोई ताइवान के साथ में डिप्लोमेटिक रिलेशन सेटअप करेगा तो उसको चाइना के साथ तोड़ना पड़ेगा। कोई भी कंट्री चाइना के साथ में रिलेशन तोड़ना नहीं चाहता, क्योंकि वो कहीं ना कहीं इंपोर्ट करवाता ही करवाता है बहुत सारी चीज़ें। इतनी ज़्यादा बिजनेस के पॉइंट से जो है वो इंपॉर्टेंस चाइना अपनी क्रिएट कर चुका है, समझ गए। तो छः ऐसे पैसिफिक आइलैंड कंट्रीज थे जो कि ताइवान के साथ में जिनके रिलेशन थे, और सोलोमन आइलैंड उनमें से एक था। लेकिन अभी ये क्या चला गया है, पूरी तरीके से चाइना की तरफ चला गया, ताइवान को इसने ठेंगा दिखा दिया। तो समझ गए। तो ताइवान के साथ में चाइना का एक तरीके से कंपटीशन था इस वाले रीजन के अंदर, है ना, ये वाली बात थी। तो अभी यहाँ पे सोलोमन आइलैंड जैसे ही चाइना के पास में चला गया, उसके साथ में डील कर लिए, तो एक प्रॉब्लम है जो कि इनके लिए क्रिएट हो गई है। किसके लिए? ताइवान के लिए, समझ गए। चलिए, तो छोटे छोटे से ये सोलोमन आइलैंड है ना, छोटे छोटे से 900 के आसपास छोटे छोटे से आइलैंड्स हैं, है ना, ओशियाना वाले रीजन के अंदर, और इसमें कोई छः मेजर आइलैंड्स हैं। तो ऐसे करके ये कंट्री है जो कि बना है, मतलब, है ना। पॉपुलेशन कोई ज़्यादा नहीं है, कोई साढ़े छः लाख के आसपास की पॉपुलेशन है, बहुत ही कम है। और इसकी जो कैपिटल है उसका नाम है होनियारा करके है, जो कि इसकी कैपिटल है।
और करेंसी यहाँ पे क्या चलता है, सोलोमन आइलैंड के खुद का डॉलर है जो कि यहाँ पे करेंसी चलता है, समझ गए। एसडीआई के अंदर मीडियम लेवल के ऊपर है, जीडीपी कोई बहुत ज़्यादा नहीं है, इंडिया के बराबर ही two thousand dollar पर पर्सन पर ईयर है, यानी कि आप देखो इतनी कम पॉपुलेशन के अंदर भी बहुत कम जीडीपी पर कैपिटा है जो कि देखने को मिलती है, ठीक है। मोनार्क यहाँ पे एलिजाबेथ ही है, गवर्नर जनरल प्राइम मिनिस्टर यहाँ पे कोई मनासा करके एक पर्सन है वो है यहाँ पे मनासा। अब यहाँ पे चाइना को क्या क्या मदद मिलेगी, एक तो यूएन के अंदर वोटिंग राइट में मदद मिल जाएगी, एक large maritime exclusive economic zone को एक्सपेंशन करने में मदद मिलेगी, और यहाँ पे टिम्बर और मिनरल रिसोर्सेज भी हैं उनको भी रिजर्व के अंदर काम में लेने के अंदर मदद मिलेगी। तो ये कई सारे बेनिफिट्स हैं, है ना। अब इसके जियोपॉलिटिकल क्या प्रॉब्लम हो सकती है, सबसे पहले जितने भी पैसिफिक कंट्रीज है ना उनके अंदर हल्ला मच गया है, उनकी खुद की स्टेबिलिटी और सिक्योरिटी यहाँ पे जोखिम में आ गई है। इन्होंने 2018 के अंदर एक वो डिक्लेरेशन किया था सारे के सारे पैसिफिक आइलैंड कंट्रीज ने मिलकर कि वो आपस में सिक्योरिटी का ध्यान रखेंगे, किसी भी बड़े कंट्री को इस तरीके से ज़्यादा एक्सेस है जो कि कंट्री का नहीं देंगे। लेकिन अब चाइना के पास में सोलोमन आइलैंड का एक्सेस चला गया है, तो ये जो है एक तरीके से वो डिक्लेरेशन के सेंटिमेंट्स के अगेंस्ट माना जाता है, समझ गए। यहाँ के पूरे रीजन में सबसे पावरफुल ऑस्ट्रेलिया है और ऑस्ट्रेलिया के भी चाइना के साथ में अभी बिल्कुल भी नहीं बन रही है, तो एक ये स्ट्रॉन्ग स्टेप है जो कि चाइना के द्वारा लिया गया। आगे बात करते हैं modernisation of the prisons project. तो यहाँ पे आप देख सकते हो जेल के अंदर यहाँ पे मॉडर्नाइजेशन करने की ज़रूरत है क्योंकि कैदियों के हालात बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। और इनफैक्ट ऐसा भी है कि कई बार तो कैदी जो है वो पुलिस स्टेशन से भाग जाते हैं, कई बार कैदी दूसरे कैदी को बुला के पुलिस स्टेशन में पुलिस वालों को कैदी बना के खुद निकल जाते हैं, कई बार कोर्ट से पार हो जाते हैं। तो आपको मालूम है सिस्टम जो है वो बहुत ही लचर स्थिति के अंदर है, तो अभी इसको मॉडर्नाइज करने की ज़रूरत है। हालांकि इसके ऊपर बातचीत जो है वो बहुत सालों से चल रही है, है ना, समझ गए। एक बार तो ऐसा हुआ था कि राजस्थान के अंदर एक पुलिस स्टेशन के अंदर जो है एक जो एक वो था, एक कैदी था, उसने पार्टी थ्रो करी ये बोलकर कि भाई मेरा बर्थडे है, ऐसे पार्टी वार्टी करेंगे, सबको जो है कुछ ना कुछ पिलाया, सारे के सारे बेहोश हो गए, भाई साहब निकल लिए वहाँ से, है ना। ऐसे ऐसे बहुत सारे फनी फनी इंसिडेंट आपको आ, बहुत अलग अलग जेल में देखने को मिलेंगे। तो ज़रूरी क्या है, ई प्रिजन नाम का मॉडर्नाइजेशन प्रोजेक्ट एक प्रोजेक्ट है जो कि चलाया जा रहा है, जिसमें क्या होगा, जेल के अंदर एक तो नंबर जो है वो कैदियों का है ना वो ठीक ठाक रखा जाएगा। अभी तो क्या भर भर के रखा जाता है ये, है ना। एडमिनिस्ट्रेशन बेटर करेंगे, प्रिजन हॉस्पिटल सही करेंगे, पुलिस के मॉडर्न करेंगे, और कोर्ट के अंदर जो है ये भी जल्दी किया जाएगा, है ना। डेस्टिनी बोल रहे हैं कि करंट अफेयर के नोट्स बनाने में तीन घंटे लग जाते हैं। देखो भाई, आपको नोट्स बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ आपके पास ये पीडीएफ आपको current affair by Bhunesh sir करके एक टेलीग्राम ग्रुप है, वहाँ पे मिल जाती है, तो उसकी सिर्फ हेडलाइन हेडलाइन जो है ना वो लिखा करो, समझ गए। डिटेल तो आप हम लोग रिवाइज करते रहते हैं यार, अब जीआई टैग हम लोग कितनी बार पढ़ चुके हैं, ऐसे बार बार हम लोग टॉपिक को रिवाइज करते रहते हैं कभी ना कभी, है ना। तो आप तो बस इंपॉर्टेंट हेडिंग लिखो, मुश्किल से पंद्रह मिनट लगेगी उसको लिखने में, है ना।
चलिए आगे बात करते हैं। और मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने एक गाइडलाइन जारी करी है स्टेट और यूनियन टेरिटरी को लेकर कि modernisation of the prison project को लेकर। इसमें आपको मालूम है प्रिजन जो है वो हमारे जुडिशियल सिस्टम का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम का, और बहुत ही क्रिटिकल रोल प्ले करता है। ओके, देश की पब्लिक को जस्टिस दिलाने को लेकर, है ना। सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है, एक तो ओवर क्राउडिंग बहुत ज़्यादा है, स्टाफ बहुत कम है, और कई जगह लड़ाइयाँ भी जो है वो आपको जेल में देखने को मिलेगी। अगर आप देखोगे छत्तीसगढ़ के अंदर तो जो कैपेसिटी है उससे सवा दो सौ परसेंट ज़्यादा लोग भरे हुए हैं। दिल्ली में सवा दो सौ परसेंट, मेघालय में भी, यूपी बिहार में भी, एमपी में भी, बिहार में नहीं है, मतलब बिहार में, बिहार इसमें लिस्ट में नहीं है, लेकिन यूपी में आप देख सकते हो 170% लोग ज़्यादा है। ओवर ऑक्यूपेंसी है जो कि देखने को मिलती है अंडर ट्रायल्स की। अंडर ट्रायल्स वो होते हैं जिनको, आ, जिनके ऊपर केस अभी चल रहा है, जो कन्विक्ट घोषित नहीं हुए हैं, है ना। तो बहुत ही पुअर और इंडिजेंट अंडर ट्रायल्स है जो कि अभी प्रोसेस चलता है, मतलब तो बहुत ज़रूरी है कि ये देख सकते हो average monthly visit per prison per lawyer, मतलब पर मंथ के अंदर प्रिजन के अंदर एक बार लॉयर जो है एक महीने में एक बार चक्कर मार के आया है, है ना। तो सेक्शन 436 ए के बारे में बताया गया है, ठीक है, कि अंडर ट्रायल्स को आप मैक्सिमम 50% तक ही रख सकते हो जो उनकी सज़ा उस वाले केस में हो सकती है। या तो उसको भाई आप जो भी है उसका केस ख़त्म करो, और अगर आप अंडर ट्रायल आपने रखा हुआ है तो ऐसा तो ना आप उसको पूरी की पूरी सज़ा ही दे दोगे और उसका केस चलते आ रहा है, तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। ओके, चलिए, तो यहाँ पे इसी के बारे में बोला है, सिक्योरिटी इंप्रूव करने के लिए, रिफॉर्मेशन के लिए, रिहेबिलिटेशन के लिए 5 साल का प्रोजेक्ट है। सरकार सेंट्रल गवर्नमेंट से पैसा स्टेट और यूटीज़ को इसके अंदर मिलेगा। चलिए ठीक है, ऑल राइट, आगे बात करते हैं। नेक्स्ट है ट्रेडिशनल न्यू ईयर फेस्टिवल्स को लेकर। कई सारे देश में आपको मालूम है कल कई सारे फेस्टिवल मनाए गए। प्रेसिडेंट ने जो है वो ग्रीट किया सभी को, आप देख सकते हैं। तो चैत्र शुक्ल लादी, गुड़ी पड़वा, युगाडी, चेतीचंद, वैसाखी, विशु, नवा वर्षा, बैसाखी, है ना, और बोहाग बिहू, ये सारे फेस्टिवल्स हैं जो कि कल देश के अंदर मनाए गए। हमारे यहाँ पे जब स्प्रिंग सीजन आता है तब ये फेस्टिवल है जो कि मनाए जाते हैं। बैसाखी की बात करें, हिंदू और सिख मनाते हैं। हिंदू सोलर न्यू ईयर के हिसाब से गुरु गोविंद सिंह जी nineteen ninety nine, sixteen ninety nine के अंदर, है ना, उन्होंने फॉर्मेशन भी किया था खालसा पंथ का। साथ में जलियांवाला बाग भी आप देखो मालूम ही है, 13 april, है ना, जलियांवाला बाग मैसाकेयर। और उसके अलावा बात करें हिंदू फेस्टिवल केरला के अंदर जो है वो विशु मनाया जाता है। कर्नाटका के अंदर, पुडुचेरी में, इस एरिया के अंदर इसको मनाया जाता है। 14-15 अप्रैल को ग्रेगोरियन कैलेंडर के हिसाब से आता है। उसी प्रकार से तमिल न्यू ईयर जो है वो पुथु वर वरुदम नाम से जो है वो मनाया जाता है, ठीक है। वैसे ही बोहांग बिहू आपके नॉर्थ ईस्ट के अंदर जो है अपने वहाँ पे मनाया जाता है, मेजरली आसाम के अंदर सेकंड वीक ऑफ अप्रैल में आता है। वैसे नबा वर्षा ये बंगाली के अंदर है, नबा वर्ष, है ना, न्यू ईयर के तौर पे इसको मनाया जाता है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, नेक्स्ट चलते हैं नेपट्यून को लेकर, एंटी शिप क्रूज मिसाइल। देखो रिसेंटली क्या हुआ है, यूक्रेन ने बोला है कि रशिया के है ना, रशिया के अंदर एक ब्लैक शिप थी, ब्लैक जो सी है ना अपने, ओके, वो उन्होंने उड़ा दी है। ब्लैक सी के अंदर रशिया की एक, अ, शिप था, उसको Neptune anti ship cruise missile से यूक्रेन ने उड़ा दिया है। अब जैसे ही अनाउंसमेंट आया कि भाई यूक्रेन ने रशिया की एक शिप को उड़ा दिया तो काफ़ी हल्ला मच गया, समझ गए। पूछा गया कि भाई कौन सी एंटी शिप क्रूज मिसाइल थी, तो उसने बताया नेपट्यून नाम की थी। हालांकि रशिया ने तो डिनाई किया कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। रशिया की जो ब्लैक सी के अंदर जो शिप थी उसका नाम था मॉस्कोवा। मॉस्को यहाँ पे नदी का नाम भी है, आपको मालूम है, ब्रह्मपुत्रा और मॉस्कोवा मिलकर ही ब्रह्म-, ब्रह्मोस मिसाइल हमने बनाई थी। तो नेपट्यून में एक coastal anti ship cruise missile है जो कि नेवल वेसल को 300 किलोमीटर तक डिस्ट्रॉय कर सकती है। तो यूक्रेन की डिफेंस फोर्सेस में 2021 में इसको ड-, अ, इंक्लूड किया गया था 6 साल के लिए, है ना, और रशियन थ्रेट की वजह से इसको इंक्लूड किया गया था जब क्रीमिया का ऑक्यूपेशन 2014 में किया गया था रशिया के द्वारा। ठीक है, रशिया की के पास में भी एप के एच पैंतीस क्रूज मिसाइल है, उसी की तरह ही, है ना, इन्होंने भी जो है वो यूएस के साथ में मिलकर है जो कि नेपट्यून क्रूज मिसाइल है जो कि बनाई है। ओके, चलिए ये देखिए, ग-, जो मॉस्कोवा जिसको डिस्ट्रॉय किया गया है ये गाइडेड मिसाइल क्रूजर है रशियन नेवी का, मॉस्को के नाम पे इसको रखा गया है। लार्ज सरफेस वॉरशिप है, हाई स्पीड है और काफ़ी ज़बरदस्त है, 83 के अंदर है जो कि इसको बनाया गया था। 12,000 टन जो है इसका डिस्प्लेसमेंट है, 500 लोग हैं जो कि शिप के ऊपर आ सकते हैं, तो काफ़ी बड़ी थी। ओके, और क्रूज मिसाइल जो है वो यूज़ करी गई है जो कि मोस्टली 1000 किलोमीटर से लेकर 4000 किलोमीटर तक जाती है। एल्टीट्यूड बहुत ही लो होता है, डिटेक्ट करना काफ़ी हार्ड होता है और बहुत ही हाई प्रिसीशन के तौर पे अटैक करती है और स्पीड 1000 किलोमीटर पर आवर तक होती है। इंटरसेप्ट करना बहुत ही मुश्किल है। वैसे बैलिस्टिक मिसाइल भी होती है, लॉन्ग डिस्टेंस पे जाती है 15,000 किलोमीटर तक, एल्टीट्यूड हाई होता है, इजीली आप इसको डिटेक्ट कर सकते हो, है ना, और आसपास भी जाके ये गिर सकती है। ओके, लार्ज टारगेट के लिए इसको बनाया जाता है। आगे बात करते हैं पाम किंग को लेकर। रिसेंटली क्या हुआ है, एक बहुत ही रेयर बटरफ्लाई है जो कि तमिलनाडु में मिली है। 1500 स्पीशीज हमारे यहाँ पे मिलते हैं, उसमें से 321 जो स्पीशीज है बटरफ्लाई, उसके अंदर एक और बहुत ही दुर्लभ प्रजाति है, है ना, पाम किंग नाम से बटरफ्लाई, वो हमें देखने को मिली है। सबसे पहली बार ये बटरफ्लाई 1891 में एक ब्रिटिश साइंटिस्ट है फर्ग्यूसन, उनको देखी थी। तो उसके बाद में 2007 में इसको रिडिस्कवर किया गया, है ना। कोकोनट के जो पत्ते वत्ते होते हैं, ताड़ होता है, नारियल होता है, उसके ऊपर जो है ये जिंदा रहते हैं, है ना। बहुत ही ब्राउन कलर होता है, डार्क बैंड्स होते हैं, ये देख सकते हो आप इसको फोटो के अंदर, है ना, मोस्टली शेड्स के अंदर ही रहती है। ये आपको इंडिया के अलावा Myanmar, Indo China, Malaysia, Thailand इस वाले एरिया के अंदर देखने को मिलती है और हमारे सदर्न इंडिया के अंदर, तो वहाँ पर अभी रिसेंटली इसको देखा गया। आगे बात करते हैं जो कि मैरिज एज ऑफ वुमेन को लेकर है। रिसेंटली पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी ने स्टडी करने के लिए बोला है किसको, Prohibition of child marriage bill 2021 को, जिसके अंदर आपकी मैरिज की एज महिलाओं के 18 से बढ़ाकर 21 करने की बात है जो कि करी जा रही है। समझ गए? पहले इसका टाइम पीरियड था तीन महीने के अंदर इनको जवाब देना था, अभी इसको बढ़ा के छः महीने कर दिया गया है, यानी कि जून 2022 तक अभी पता लगेगा कि देश में मिनिमम शादी की एज जो है वो 18 से 21 होने वाली है या नहीं होने वाली है। जैसे ही अगर ये लॉ बन जाएगा तो कई सारे आपके एक्ट में बदलाव होएगा, जैसे कि Indian Christian marriage act, Christian को चेंज करनी पड़ेगी, पारसी उसको, मुस्लिम पर्सनल लॉ के अंदर स्पेशल मैरिज एक्ट जो आप आ, है ना inter caste inter religion marriage करते हो वो वाली, हिंदू मैरिज एक्ट के अंदर, फॉरेन मैरिज एक्ट के अंदर, इन सब के अंदर बदलाव है जो कि संशोधन होने जाएंगे, है ना। वैसे अगर बात करें तो हमारे यहाँ पे अलग अलग संप्रदाय के हिसाब से एक्ट बने हुए हैं, उसी के हिसाब से हमारे यहाँ पे चलता है, समझ गए। लेकिन ये आने के बाद में इक्कीस साल तो मिनिमम हो ही जाएगी, समझ गए। प्रॉब्लम क्या थी कि निर्मला सीतारमन जी ने बजट में भी बोला था कि अगर हम लोग गर्ल की एज शादी की बढ़ा देंगे तो मदरहुड की एज भी बढ़ जाएगी, लोअर हो जाएगी मटरनल मोर्टेलिटी रेट और न्यूट्रिशन लेवल भी बढ़ जाएगा। और इसके लिए एक टास्क फोर्स है जो कि बनाई गई थी इसको एग्जामिन करने के लिए। तो अब इसमें बोला गया कि भाई इसके फ़ायदे नुकसान बताइए, तो नुकसान तो ये थे कि केसेस जो है वो रजिस्टर होना ज़्यादा हो जाएंगे, ओके। फ़ायदा ये है कि भाई थोड़ा बहुत तो कुछ ना कुछ तो फ़र्क पड़ेगा सोसाइटी में अवेयरनेस को लेकर, है ना। नुकसान ये है कि केसेस रिड्यूस होने के चांसेस बहुत कम है, क्योंकि सबसे बड़ा फैक्टर जो है वो एजुकेशन है, है ना। उसके बाद में कई सारे जो डेटाज आए, कई सारी चीज़ें आई, उसमें बोला गया कि लोग तो खैर बहुत बचपन में ही शादी कर देते हैं, तो अट्ठारह हो चाहे इक्कीस हो, महिला के पास में जो है वो राइट होता ही है, पुरुष और महिला के पास में बाद में, कि वो उसको क्या कर सकते हैं, कैंसिल कर सकते हैं। हालांकि खैर मेरे को पर्सनली जो है वो एज बढ़ाने से जो है वो कोई ज़्यादा मतलब डेफिनेटली बेनिफिट ही ज़्यादा नज़र आते हैं, नेगेटिव साइड थोड़ी कम नज़र आती है, ओके। अट्ठारह से इक्कीस को अगर इम्प्रोवाइज़ करते हैं तो मतलब, चलिए ठीक है। और जेंडर न्यूट्रल भी हो जाएगा, दोनों लड़का लड़की इक्कीस साल के हो जाएंगे। इंडियन मेजॉरिटी एक्ट है 1875, उसके हिसाब से 18 साल डिफाइन था। हिंदू मैरिज एक्ट में 18 साल है, लड़का 21 साल का होना चाहिए। चाइल्ड मैरिजेस हमारे देश में इलीगल नहीं है, लेकिन हाँ जब आप मेजर माइनर से मेजर हो जाते हो, अडल्ट हो जाते हो, तब आपके पास में ऑप्शन होता है कि आप उसको नल एंड वॉइड कर सकते हो। इस्लाम के अंदर कोई एज नहीं है, बस पुबर्टी पीरियड है। जब भी पुबर्टी पीरियड आ गया तब से वो शादी योग्य हो गई। स्पेशल मैरिज एक्ट के अंदर भी अट्ठारह साल है जो कि कर रखा है, समझ गए। आगे बात करते हैं जो कि है, है ना, आगे बात करते हैं तमिलनाडु के जो चीफ मिनिस्टर है तमिलनाडु स्टालिन साहब, उन्होंने 14 अप्रैल को equality day, B R Ambedkar ji के बर्थडे को इक्वलिटी के डे के तौर पे मनाने के लिए बोला है। नेक्स्ट है twenty India finance joint staff talk, ये पेरिस के अंदर हुई है जहां पे इंडिया और फ्रांस के बीच में डिस्कशन हुआ है। कोटक महिंद्रा bank ने डिजिटल प्लेटफॉर्म एफ वाई एन है जो कि लॉन्च किया है, कोटक एफ वाई एन नाम से, ओके, कस्टमर्स के लिए। आज के दिन के इतिहास के अंदर कुछ खास नहीं है। पहला रेडियो सोलर पावर स्टेशन बेचा गया छप्पन में। रेडियो ट्रांसमिशन वायरलेस हुआ पहली बार 1924 के अंदर। वोकैबुलरीज की बात करें, रिवर का मतलब होता है रिग्रेट कर, रिगार्ड करना, सब सॉरी किसी को रेस्पेक्ट करना।
है ना। चर्लिशनेस का मतलब है रूड होना, रैंकॉर बहुत अच्छा वर्ड है। टार्डी का मतलब होता है जब आप बहुत ज़्यादा किसी भी चीज़ को डिले करते हो। एक्सल्पेटरी का मतलब है आ, किसी को क्षमा करना, एक्सक्यूज़ करना, है ना। रिडाउंट का मतलब होता है अटैच, किसी को वापस से कोई चीज़ रिटर्न करना, उसको कहते हैं अपन। फन फैक्ट की बात करें तो ये एक ब्लॉब फिश है, ये एक आपको नज़र आ रही है फिश है एक, ये दुनिया की सबसे वर्ल्ड का अगलीएस्ट एनिमल है जो कि इसको माना जाता है। ओके, वैसे काफ़ी मेरे को तो काफ़ी क्यूट लग रहा है, और अगलीएस्ट वैसे दुनिया में कोई चीज़ होनी नहीं चाहिए, है ना। दुनिया में जो भी चीज़ बनी हुई है सब बहुत ब्यूटीफुल है, लेकिन टाइटल जो है इसको दिया हुआ है ना, ब्लॉब फिश है इसका नाम। ओके, चलिए आगे बात करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं अनअकैडमी के सब्सक्रिप्शन के बारे में। अगर आपको इंडिया में, ठीक है, और ठीक है काफ़ी सारे, हाँ पामकिंग बटरफ्लाई है वो जिसके बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है। चलिए इसके अलावा ईस्टर के ऊपर ऑफर चल रहा है यूपीएससी का, आप ज्वाइन कर सकते हैं। छः बारह महीने के सब्सक्रिप्शन पे थ्री मंथ का आपको फ्री मिल रहा है। और आप अप्रैल के भी ऑफर चल रहे हैं, आपको ऐप डाउनलोड करनी है, मोबाइल नंबर डालना है, गोल सेलेक्ट करना है यहाँ पे जो भी आपका एग्जाम का गोल है, प्लस पे चलिए गेट सब्सक्रिप्शन पे बारह या फिर चौबीस मंथ पे जा सकते हैं, और बी एच यू टेन है जो कि आप नीचे लगा सकते हैं। आज के सवाल देख लेते हैं, ठीक है। और आप इसके अलावा पाँच सौ रुपये पर मंथ में एक बच्चे के एजुकेशन में स्पॉन्सर कर सकते हैं अगर आप जॉब करते हैं तो एक हैप्पीनेस सब्सक्रिप्शन के through smile for all society dot O R G की वेबसाइट पर जाके। आज का पहला सवाल देखते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि बनाना प्लांट एक नया स्पीशीज है जो कि रिसेंटली देखने को मिला है, ये इंडिया के कौन से पार्ट में देखने को मिला है, है ना, देख लेना। नेक्स्ट है जो कि आपको फेस्टिवल और स्टेट को जो है वो पेयर करना है। नेक्स्ट आपको बताना है कि अदर देन फंडामेंटल राइट्स कौन से राइट्स हैं जो कि universal declaration of human rights को इंडिया में दर्शाते हैं। नेक्स्ट 2012 के यूपीएससी का सवाल है मानसून को लेकर, दो स्टेटमेंट है जो कि आपको बताना है कौन सा सही है। और लास्ट है terminal high altitude area defence, ये मैंने कल एक दो दिन पहले शायद इसका गलत आंसर किया था, तो आ, आज वापस से मैंने इसको इंक्लूड किया है ताकि सही हो सके, ठीक है, देख लेना। चलिए ये था आज का आपका सेशन, उम्मीद करता हूँ पसंद आया होगा। Thank you everyone, good bye and have a nice day.